आज कौन कौन से शेयर खबरों में बने रहने वाले हैं, ये भी जानना चाहेंगे शरद।
जी बिल्कुल, प्राइमरी मार्केट एक्शन पे फोकस करते हैं तो एसबीएफसी फाइनेंस जो है आज आखिरी दिन है आईपीओ सब्सक्रिप्शन के लिए और दो दिन में देखें तो सात गुना भर चुका है। यथार्थ हॉस्पिटल का आज लिस्टिंग है, लगभग आप कह सकते हैं थर्टी सेवन टाइम सब्सक्राइबर, जो आईपीओ प्राइस है तीन सौ रुपये प्रति शेयर का है और जो ओवरऑल लिस्टिंग का एक्सपेक्टेशन है वो प्रीमियम साइड पे है। स्टॉक्स के बारे में बात करें तो Steel Stocks फोकस में रहने वाले, क्योंकि Indian Steel Mills ने जो HRC Prices होती है उन्हें बढ़ा दिया गया, साढ़े सात सौ से हज़ार रुपये प्रति टन जो है बढ़ा दिया गया और ये जो प्राइस हाइक है ये जो है चाइना के मार्केट्स में इंप्रूवमेंट के कारण जो है ली गई है। सिप्ला की बात करें तो उनके पीतमपुर यूनिट को ओ ए आई स्टेटस मिली है। अब इस स्टेटस का मतलब होता है कि कंप्लायंस इश्यूज हो रहे हैं, तो इस पर थोड़ी नेगेटिव इंपैक्ट ज़रूर पड़ सकती है, लेकिन एनालिस्ट का मानना है कि ये जो ओवरहैंग है उतना भी ख़राब नहीं है क्योंकि एक इम्पोर्ट अलर्ट नहीं हुआ है, तो इसका मतलब है कि लार्जली ये फैक्टर्ड इन है। navin फ्लोराइन की बात करें तो गुजरात पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से क्लोजर नोटिस आया है और यहाँ पे जो है एक एडवर्स फाइनेंस इंपैक्ट देखने मिल सकता है। तेजस नेटवर्क्स भी फोकस में रहेगा, यहाँ पे गवर्नमेंट अप्रूव किए हैं 1.4 लाख करोड़ रफली स्पेंड करने के लिए भारत नेट प्रोजेक्ट में। पंजाब सिंध बैंक में हमारे सोर्सेज कह रहे हैं कि जो बैंक प्लान करिए एक म्यूचुअल फंड लाइसेंस की और अगले एक से लेकर दो महीने तक जो है वो अपनी पार्टनर खोजेंगे। ICICI Bank को आरबीआई की अप्रूवल आई है जहाँ पे वो चार परसेंट स्टेक और ऐड कर सकता है आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस में। डिक्सन टेक, ऑप्टिमस इंफ्रा जैसे स्टॉक्स फोकस में रहेंगे क्योंकि गवर्नमेंट ने एक ईज कर दी है आपके इंपोर्ट रेस्ट्रिक्शंस को, आपके लैपटॉप और कंप्यूटर्स को थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक। लिकर स्टॉक्स भी फोकस में रहने वाले, यहाँ पे दिल्ली गवर्नमेंट ने सिंप्लीफाई कर दिया है प्रोसेस आपको एक्साइज लाइसेंसेज लेने के लिए होटल, क्लब्स और रेस्टोरेंट्स को लेके। एचडीएफसी बैंक में देखें तो आईआरडीआई की रिलैक्सेशन आई है इंश्योरेंस कंपनीज को, जहाँ पे वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं एचडीएफसी के नए आइडेंटिटी में। इंडिया एनर्जी एक्सचेंज की बात करें तो कार्बन क्रेडिट्स में आए हैं और इमामी में प्रमोटर ग्रुप ने जो है लगभग 12 लाख शेयर्स की प्लेज रिलीज़ की है। और आखिर में बात करूंगा डेल्टा कॉर्प का, जहां पे उनके सीएफओ हार्दिक ढेबर ने जो है रेजिग्नेशन भी दिया है।
ठीक है, हार्दिक ढेबर, हम अभी बातचीत उनसे कर ही रहे थे जब ये गेमिंग वाली खबर आई थी, जीएसटी वाली, और ये खबर शरद कोई रीज़न बताएं क्या उन्होंने क्यों रिजाइन किया है?
जी बिल्कुल, जो ओवरऑल रेजिग्नेशन जो वो कह रहे हैं कि उनके पर्सनल एंडेवर्स के ऊपर है, हालांकि कोई स्पेसिफिक रीज़न नहीं दिया गया है, तो आगे जाते हुए शायद वो अपनी वेंचर करे या कोई दूसरे कंपनी में जाए, तो ये ओवरऑल कहा गया। लेकिन एक चीज़ मैं बता दूं, ये कंपनी में फोकस है और एनालिस्ट का मानना है कि जो वर्स्ट है वो ऑलरेडी ओवर हो चुका है, फैक्टर्ड इन हो गया है और ये कंपनी एक बेनिफिशियरी रह सकती है क्योंकि अब जो है ये ऑर्गेनाइज स्पेस में आ गई है, तो इस पर ज़रूर आप फोकस रखिएगा।
हम्म, डेल्टा को आपके शेयर को हमने एक सौ पचहत्तर रुपये के नीचे गिरते हुए देखा था, लेकिन संभल के फिर ये दो सौ के पास आया। लेकिन जो ही ये खबरें आई कि टोटल वैल्यू पे अट्ठाईस परसेंट जीएसटी लगाई जाएगी, शेयर की हमने फिर से धुलाई होते हुए देखी थी और एक सौ छियासी रुपये का इसका भाव है फिलहाल। तो ये खबरों वाले तमाम शेयर जिनका आज के सत्र में असर दिखेगा और आपकी नज़र इन शेयरों पर ज़रूर होनी चाहिए। आगे हम ये भी कोशिश करेंगे कि सभी शेयरों पर एक एक करके हम एक्सपर्ट की राय लेंगे, लेकिन।